देखिए, हाथ में ना चिकन है, ना चिकन का हार्ट है, दोनों में से कुछ नहीं है। Flowerhorn का video आप चल रहा है, आप देख रहे हैं, फिर भी इन्फॉर्मेशन मेरे पास है, flowerhorn मेरे पास है। तो जो इन्फॉर्मेशन मुझे देना है वो आज का टॉपिक है कि chicken heart. बहुत से लोग कहते हैं कि सर बहुत से लोग chicken heart खिलाते हैं, क्या मैं खिला सकता हूँ? तो मेरा सजेशन है कि chicken heart खिलाने हाँ या ना में जवाब देना सही नहीं है, इसलिए मैं ये video बना दिया हूँ कि क्यों खिलाना चाहिए और क्यों नहीं खिलाना चाहिए। ठीक है, तो <clears throat> सबसे पहला पॉइंट जो है, chicken heart का डाइजेस्ट, हार्ट को डाइजेस्ट करने के लिए थोड़ा उसका पूरा फंक्शन मजबूत होना चाहिए, डाइजेशन। Flowerhorn एक ह्यूमन के द्वारा क्रॉस ब्रीड करा करा के बनाया गया है, वो कोई पॉन्ड्स में या रिवर में पाने वाला फिश नहीं है। ठीक है, तो आप chicken heart उस फिश को खिला सकते हैं जो पॉन्ड में रहता है, रिवर में रहता है, मतलब वो थोड़ा मॉन्स्टर वैरायटी का फिश हुआ, उसको खिला सकते हैं। ऐसे तो मॉन्स्टर वैरायटी में ये आता है, बट ये खिलाना सही नहीं है इसको, क्योंकि आपका जो फिश है, आपने बेबी खरीदा है, मान लेते हैं कि आपने दो इंच का ख़रीदा है और तीन इंच का ख़रीदा है, उसका टैंक, टैंक डायमेंशन है, टैंक डायमेंशन है उसका दो फीट के आसपास है, और वो आप बेबी में तो खिलाएंगे नहीं, जब वो बड़ा होगा तो आप लोग क्या करते हैं कि टैंक जिस हिसाब से फीस बढ़ रहा है उस हिसाब से उसको आप चेंज नहीं करते हैं। ठीक है, पहला बात। दूसरी बात है कि 90% जो हॉबिस्ट होते हैं flowerhorn का, वो कैसे यूज करते हैं, वो एक टैंक होता है, टैंक में फिल्ट्रेशन कुछ खास नहीं होता है, वो सिंपल सा फिश लिया के रख दिया और एक स्पंज फिल्टर लगा दिया। इवन उन्हें ये तक नहीं मालूम होता है कि उसमें टीडीएस मेंटेन करना होता है, टीडीएस तक वो मेंटेन नहीं कर पाते। तो जो स्पंज फिल्टर आप यूज़ करते हैं, ठीक है, वो क्या करता है कि पानी में घुला हुआ डस्ट को खींचता है, बॉटम में जो पूप किया उसको आप सिफोन करते हैं या टॉप फिल्टर से क्लीन करते हैं। लेकिन जब आप chicken heart वो खाएगा मुंह में और वो उसको जब वो पाउडर बन के डस्ट बन के निकलेगा तो वो पानी में बहुत सा, जैसे अमोनिया को या आपको नाइट्रेट को बढ़ाएगा, अमोनिया बढ़ेगा, आपका पीएच लेवल बढ़ेगा। ठीक है, ये तो पानी का पैरामीटर जो है वो सारा डिसबैलेंस होगा। ठीक है, अगर आप कैनिस्टर यूज करते हैं फिल्टर, तो आप अगर देते हैं तो फिल्ट्रेशन सिस्टम बेटर होगा, वहाँ पे आपको फिल्टर बेटर हो जाएगा। लेकिन आपका क्या फिश खाने के बाद मूवमेंट कर पा रहा है पूरे टैंक में?
कहने का मतलब है कि अगर आप छोटा फ़िश रखते हैं तो टैंक बहुत बड़ा रखिए, तब आप chicken heart दीजिए, वो पूरा मूव करेगा अग्रेसिव होकर तो उसका जाकर डाइजेशन होगा। आप लोग क्या करते हैं ना, हम लोग जैसे जनरली जितने भी हॉबिस्ट हैं वो क्या करते हैं कि बहुत प्यार से लाते हैं और बहुत ज़्यादा खिलाकर उसे बड़ा करने की कोशिश करते हैं। इसी में इसी में flowerhorn की डेथ होती है, ठीक है? तो ये काम नहीं करना है, खिलाइए उसको, chicken heart मत खिलाइए। खिलाना है आप देखिए हमारे video में आप चल रहा है, आप मील वर्म खिलाइए, सबसे बेटर है, उसका कोई नुकसान नहीं, वो लाइव भी है। चिकन को क्या इन्फेक्शन है क्या नहीं है वो तो नहीं आप देखे हैं ना, आप तो सीधे लाएंगे धोएंगे उसको खिला देंगे। और दूसरा प्रॉब्लम उसमें क्या होता है कि आपका फिश, जैसे अगर हम खिलाते हैं मान लीजिए chicken heart, ठीक है, तो हम आप अपने फिश को रिकवर कर लेंगे, कुछ प्रॉब्लम होता है तो आप कर पाएंगे? इसलिए क्योंकि आपको पता भी नहीं चलेगा कि उसको प्रॉब्लम होना शुरू कब हुआ है। जिस स्टेज में आपको पता चलेगा उस स्टेज में बहुत देर हो चुका होगा, समझ गए, बहुत देर। तो वो आपको इतना मतलब फिर आप परेशान हो जाएंगे, उसको मेडिसिन करेंगे, उसका हॉर्न जो है वो बैठ जाएगा, कलर डिस्कलर हो जाएगा, हो सकता है कि किडनी डैमेज हो जाए, वो बच ना पाए। Chicken heart देना कोई बड़ी बात थोड़े है, तो खिला सकते हैं, खाएगा वो, आप जो देंगे वो खा लेगा, लेकिन देना सही नहीं है, ठीक है। आपको देना है मील वर्म दीजिए। मैं बार बार हर एक video में कहता हूँ कि हम मील वर्म feed कराइए, ड्राई पैलेट्स feed कराइए। और आपको बहुत ज़्यादा शौक है chicken heart खिलाने का तो जितना अमाउंट में खिलाएंगे उतना अमाउंट में डाइजेशन उसका होना चाहिए। ये चीज़ आपको देखना है कि हाँ डाइजेशन उसका हो जाना चाहिए, क्लियर होना चाहिए, समझ रहे हैं बात को। तो आपका जो टॉपिक है आज मैं यही बता रहा हूँ कि chicken heart किस कंडीशन में देना है और किस कंडीशन में नहीं देना है। तो हम, हमसे अगर आप पर्सनली एडवाइस लेंगे तो chicken heart देना सही नहीं है, वो पानी को भी डाइल्यूट करता है, क्लाउडी करता है, तो आपको तो फिर वाटर टैंक के लिए भी प्रॉब्लम हो जाएगा। जब ये feeding के ऊपर बात आ गई है तो मैं आपको बता दूं कि मील वर्म भी आपको देना है तो सप्ताह में आपको आ, दो से तीन बार देना है। वन एक छोटा छोटा टुकड़ा, छोटा meal worm, super meal worm की बात नहीं, मैं नहीं कर रहा हूँ, एक नॉर्मल मील वर्म आता है जो भी मेरा video में देख रहे हैं, उसको आप सप्ताह में तीन बार फिट कराइए। और जिस दिन मॉर्निंग में अगर उस, उसको ज़्यादातर मॉर्निंग में ही फिट कराइएगा, मॉर्निंग में अगर फिट कराते हो तो दिन भर उसको कुछ नहीं देना है flowerhorn को। शाम में नाइट में लाइफ आयु का एक फूड आता है, आप वो दे सकते हो अगर ओरिजिनल मिलता है तो। मैंने आज से छः महीने पहले यूज किया है, वो, वो फूड बहुत बढ़िया था, लेकिन अभी के डेट में पता नहीं कैसा है। तो चल चलिए एक मंगा के हम देखते हैं कैसा है उसका, एक video बनाएंगे। तो लाइफ आयु का फूड खिलाई, थोड़ा सा खिलाइएगा। लाइफ आयु का फूड खिलाने से ये होता था ना कि जो भी कचरा है पेट में वो साफ़ हो जाता था, डाइजेशन बहुत बढ़िया होता था उससे। तो आप ऐसे मील वर्म देंगे तो उससे कॉन्स्टिपेशन की समस्या नहीं होगी, डाइजेशन की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, वो एकदम सही रहेगा।
इसलिए मैं ज़्यादा प्रेफर करता हूँ मील वॉर्म। अगर आप ड्राई आइटम की बात करते हैं तो जो भी फ़ूड है आपको आप मार्केट में अवेलेबल हो रहा है, आपके फ़िश के साइज़ के ऊपर ही आप उसे खिलाना, ठीक है? फ़िश के साइज़ के ऊपर ही आप उसे feed krana है। जैसे आपका फ़िश है अभी चार इंच का है तो उसे हाई प्रोटीन की ज़रूरत है तो आप हाई प्रोटीन फ़ूड खिलाओगे। जब आपका फ़िश एडल्ट हो जाएगा तो उसे लो प्रोटीन दोगे। जब वो पूरा ओल्ड एज में जाएगा तो उसे feeding भी उस हिसाब से दोगे कि उसका लीवर फ़ंक्शन एक्टिव हो, कोई डिसबैलेंस ना हो। समझ गए ना? और एक मैं जितने भी हॉबिस्ट हैं उनसे एक रिक्वेस्ट करूँगा कि फ़ीस का सिलेक्शन आप करते हो Flowerhorn का ना तो टैंक का भी सिलेक्शन करो। बस एक किसी भी टैंक में ला कर डाल देना यार ये सही नहीं है। टैंक का एक डायमेंशन होता है, जैसे आप नॉर्मल तीन इंच चार इंच के लिए मैं आपको बता देता हूँ, तीन फीट बाई डेढ़ फीट बाई डेढ़ फीट का एक टैंक रखिए। तीन फीट लंबाई, डेढ़ फीट चौड़ाई और डेढ़ फीट ऊंचाई, उसका एक <clears throat> ये रखिए। और दूसरी बात, उसमें एक ब्लू रंग का स्काई ब्लू एक विनाइल आता है जो बॉटम में और पीछे बैक पैनल में, दोनों में आप विनाइल लगा दीजिए। उसके बाद देखिए कि क्या बढ़िया उसका ये रहेगा, कलर आएगा। सीनरी वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं है, बॉटम बेयर बॉटम रखना है आपको, बॉटम में कुछ नहीं होना चाहिए। फिल्ट्रेशन के लिए स्पंज लगाइए, ड्राई पैलेट्स खिलाइए, Flowerhorn एकदम एक्टिव रहेगा। मिल वॉर्म दीजिए, इसलिए आपको टॉप फिल्टर भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप टॉप फिल्टर लगाना चाहते हैं तो थ्री डबल एट सुबह थ्री डबल एट जीरो का थ्री सुबह three double eight zero F एक मॉडल आता है, आप वो यूज़ कर सकते हैं। चालीस वाट का है, पाँच मिनट चलाइए पूरा गंदा खींच लेगा, लेकिन वो भी करने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको ये बताऊंगा, जिनको जो मेहनत करना चाहते हैं ना तो उनके लिए फिल्ट्रेशन ये ज़रूरत नहीं है। बैक साइड से मैं अभी यहाँ सुबह का सात बज रहा है, मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ और पाँच बजे मैंने अपने घर पे रिकॉर्डिंग किया, ये जो बैक Video चल रहा है, तो इसलिए बाहर आके रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ कि बच्चे थोड़ा सा परेशान हो जाते हैं ना, आवाज़ सुन के उठ जाएंगे, फिर वो आधे नींद में उठेंगे तो हमें भी परेशान करेंगे, इसलिए। तो <clears throat> मैं आपको ये जो चिकन का था वो I hope कि वो क्लियर हो गया होगा, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। फिर भी <clears throat> मैं एक बात और कहना चाहूँगा कि जो लोग एक्वेरियम लेना चाहते हैं इन अंडाल दुर्गापुर के आसपास एरिया में, मैं खुद से बना दूंगा और बनाए वगैरह सब मैं लगा के दे दूंगा, लेकिन सेल्फ पिकअप होगा, उनको खुद ले जाना होगा। हाँ, मैं डोर स्टेप जाके उनको आ, सेटिंग वगैरह कर दूंगा, पूरा वो पैनल है वो मैं बैठा दूंगा। और फिश भी आ, मैं अगर आप वो आप वो परचेस करते हो तो कर लो, अगर नहीं करोगे तो अरेंज मैं करवा दूंगा। और ये फ़िश मरेगा नहीं, इसकी मैं आपको गारंटी दूंगा, ठीक है। अब अगर हमारे तरीके से रखोगे तो फ़िश नहीं मरेगा। तब मैं बताया कुछ हूँ, आप मेरे जाने के बाद उसको कुछ और कर रहे हो तो यार वो तो गड़बड़ हो जाएगा। लेकिन अगर मेरे पे विश्वास करके आप अगर चलते हो तो फ़िश आपका लॉस में कभी नहीं जाएगा, ठीक है। और मैं एक हॉबिस्ट को मैं मैंने एक बात और कहना चाहता हूँ कि कभी भी Flowerhorn को भूखा रखिएगा। फिंगरिंग एक्टिविटी दिखाने के लिए कि हमारा फिंगर को कैच करेगा, अरे वो कैच कब करेगा? जब वो भूखा रहेगा। भूखा रहेगा तो उसको गैस का प्रॉब्लम होगा, डाइजेशन का प्रॉब्लम होगा। फिर आप फूड खिलाएंगे, वो तेज़ी में खाएगा, वो उसको चबा नहीं पाएगा, वो तेज़ी में निकल जाएगा सही से, बहुत सा प्रॉब्लम हो सकता है, हड़बड़ में खाएगा। तो उसको उतना भूखा नहीं रखना है। हाँ, भूखा रखना है, थोड़ा बहुत देखना है उसको, लेकिन ज़्यादा भूखा नहीं रखना है। और एक बात मैं आपको कह दूँ, रॉक सॉल्ट का यूज़ करना बंद कीजिए आप लोग। Flowerhorn के टैंक में रॉक सॉल्ट यूज नहीं होता है, वो टीडीएस को हाई बढ़ाता है। टीडीएस हम लोग को लो रखना है, hundred to one fifty normal SRD का। और अगर थाई, थाई सिल्क है तो उसको हंड्रेड से नीचे रखिए। मैग्मा ये आपको क्या एक होता है नाइन पॉइंट नाइन काम्फा है तो हंड्रेड से नीचे रखिए। अगर हाइब्रिड है तो। गोल्डन वेस्ट FlowerHorn है तो वो हंड्रेड से नीचे रखिए। एसआरडी है तो हंड्रेड टू वन फिफ्टी रखिए। सबका पैरामीटर्स अलग अलग है, मैं आपको ये बार बार कह रहा हूँ, ठीक है। तो आज का जो video था वो कंप्लीट होने जा रहा है, बहुत लंबा हो गया, आठ, आठ से नौ मिनट का video हो गया है। तो चिकन की जो बात कहा वो आप समझ लीजिए कि चिकन के जगह लाइव मील वर्म दीजिए। अगर आपको रिक्वायरमेंट है, आपके पास नहीं अवेलेबल हो रहा है तो मुझसे कॉन्टैक्ट कीजिए, मैं करवा दूंगा। चलिए नेक्स्ट video मिलते हैं, और किसी टॉपिक पे video बनाना हो तो आप मुझे बोल सकते हैं, मैं बना दूंगा। सपोर्ट करने के लिए thanks भाई। Video अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Okay bye.